हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं हमारे आज के इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Kotak emerging equity fund direct plan के ग्रोथ के बारे में। तो इसमें हम लोग तीन चार चीज़ अच्छा अच्छा डिस्कस करेंगे। पहला हम लोग देखेंगे कि कंपनी का एक मंथ, छः मंथ, एक साल, तीन साल, पाँच साल का रिटर्न क्या है, अभी इनका एक एनएवी का प्राइस क्या है, रेटिंग की बात करते हैं ये कितना स्टार रेटिंग है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे इसका रिटर्न कैलकुलेटर और देखेंगे कि इसके अंदर कौन कौन सा स्टॉक होल्डिंग है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अब Kotak emerging equity fund direct growth का। जो रिटर्न की बात कर लेते हैं हम लोग, तो पिछला छः महीने के जो अंदर जो रिटर्न दिया है वो दिया है सत्रह पॉइंट सेवन नाइन परसेंट का रिटर्न दिया है पिछले छः मंथ में। अप्रॉक्स अठारह परसेंट का रिटर्न आपको छः महीने में देखने को मिला है। एक साल की बात करें तो एक साल में जो रिटर्न है वो दिया है इक्कीस पॉइंट टू थ्री परसेंट का आसपास रिटर्न है पिछला एक साल में। तीन साल के रिटर्न की बात करते हैं तो तीन साल में लगभग जो है thirty nine point nine zero percent का रिटर्न दिया है पिछले तीन साल में। और पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में अठारह पॉइंट सात चार परसेंट का रिटर्न दिया गया है। ये तो हम लोगों ने अभी देखा इसका रिटर्न। अब देखते हैं इसकी एनएवी। तो इसका एक एनएवी का प्राइस है संतानवे रुपया अठहत्तर पैसा और रेटिंग ये फोर स्टार रेटिंग है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया लगा सकते हैं। इसका जो फंड साइज है वो है उनतीस हज़ार पाँच सौ अंठावन करोड़। अब इसका हम लोग होल्डिंग देखते हैं। इसके अंदर टॉप टेन जो है, ऐसे तो ये seventy six holding seventy six stock hold करता है, लेकिन जो टॉप टेन होल्ड है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो टॉप टेन में पहला जो आता है वो आता है सुप्रीम इंडस्ट्रियल लिमिटेड, दूसरा है क्यूमेंस इंडिया लिमिटेड, तीसरा है सेफ्चर इंडिया लिमिटेड, चौथा है परसिस्टेंट सिस्टम लिमिटेड, पांचवा है एस के एफ इंडिया लिमिटेड, छठा है पी आई इंडस्ट्रियल लिमिटेड, सातवां है सोलर इंडस्ट्रियल इंडिया लिमिटेड, आठवां है जेके सीमेंट लिमिटेड, उसके बाद नौवां है ओबराय रियल्टी लिमिटेड और दसवां है कजरिया क्रेमिक लिमिटेड। तो ये टॉप टेन होल्डिंग इसके अंदर लिस्टेड है। ऐसे इसके अंदर सेवेंटी सिक्स स्टॉक होल्ड है। अब हम लोग इसके रिटर्न कैलकुलेटर की बात कर लेते हैं। यदि आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा कर रहे हैं तो आगे क्या आपको रिटर्न मिलने वाला है। तो यदि आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा कर रहे हैं तो आपका एक साल में जो पैसा जमा होगा वो जमा होगा साठ हज़ार रुपया, आपको मिलेगा छियासठ हज़ार सात सौ दस रुपया। बात करते हैं हम लोग तीन साल का रिटर्न का, तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलेगा दो लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ साठ रुपया। पाँच साल की हम लोग बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा तीन लाख रुपया, आपको मिलेगा पाँच लाख सैंतीस हज़ार छः सौ छः रुपया, लगभग अस्सी परसेंट का रिटर्न के साथ। तो आज इस छोटे से वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Kotak emerging equity fund direct growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।